Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ egg dum biryani की ये शानदार रेसिपी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. अगर आप biryani लवर्स हैं तो आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चावल को बॉईल करना है। मैंने यहाँ पर एक कटोरी basmati चावल लिए हैं और इन्हें अच्छे से धो लिया है दो से तीन बार। और चावल का चार गुना पानी मैंने यहाँ पर बॉईल होने के लिए रख दिया था। ये अच्छे से बॉईल हो चुका है। उसके बाद मैंने इसमें चावल को डाला है। हमें चावल को हाई फ्लेम पर पकाना है और हमें चावल को हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना है, सिर्फ इसे अस्सी से नब्बे परसेंट तक ही पकाना है। मतलब ये पूरी तरह से पका हुआ नहीं होना चाहिए, थोड़ी सी इसमें कसर होनी चाहिए और इसे कंटिन्यू भी नहीं हिलाना है, वरना हमारे चावल जो है वो टूट जाएंगे। हमारे चावल टूटना नहीं चाहिए, इसे बहुत ही हल्के हाथ से हमें हैंडल करना है। ये देखिए हमारे चावल ऑलमोस्ट पक चुके हैं और बहुत ही आहिस्ता से हमें इसे हिलाना है। ये देखिए हम एक चावल को तोड़कर देख लेंगे। सिर्फ इतना होना चाहिए कि हमारा चावल जो है तो आसानी से टूट जाए, बहुत ज़्यादा नहीं पकना चाहिए, ओवर कुक नहीं होना चाहिए। ये देखिए हमारा चावल बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक जाली वाले बर्तन में या फिर एक बड़ी सी परात में लेकर फैन के नीचे रख लेंगे। मतलब हमें इसका सारा पानी जो है वो निकालना है, एक्सेस वाटर इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमारे चावल बिल्कुल खिले खिले होने चाहिए। इसके लिए हम चाहे तो एक जाली वाला बर्तन ले सकते हैं, जैसे मैंने लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, आप एक बड़ी सी परात के अंदर चावल को ले और उसको फैन के नीचे अच्छी तरह से फैलाकर रख दें। तब तक हम दूसरी तैयारी करेंगे। ये देखिए मैंने चावल को अच्छी तरह से चारों तरफ फैला लिया है। अब मैं इसे फैन के नीचे रख दूंगी ताकि ये अच्छे से खिले खिले रहें। मैंने यहाँ पर पाँच से छः प्याज लिए हैं, उन्हें इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है। आपको भी इसी तरह से लंबाई में कट करना है। इसके अलावा हमें दो मीडियम साइज़ के प्याज अलग प्लेट में काटना है, दो मीडियम साइज़ के टमाटर लेना है, एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लेना है। यहाँ पर मैंने तीन से चार छोटे चम्मच फ्रेश दही लिया है, जिसे मैंने अच्छे से फेंट लिया है। इसके अलावा मैंने छः से सात kesar के तार गर्म दूध के अंदर भिगो कर रखे हुए हैं। खड़े मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच jeera, एक tej pan ka patta, पाँच छः kali mirch, दो चार laung, एक हरी elaichi और एक dalchini ka tukda। जब हमारे चावल उबल रहे थे उसी टाइम पर मैंने एक तरफ अंडे और आलू को उबलने के लिए रख दिया था। मैंने यहाँ पर चार अंडे लिए हैं, आप कोई से भी अंडे ले सकते हैं, देसी विदेशी जो भी आप चाहो। आलू यहाँ पर ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो।
हमें यहाँ पर अंडे और आलू दोनों के अंदर फोक की हेल्प से छेद करना है, इससे कि हमारे अंडे और आलूओं दोनों के अंदर अच्छे से मसाला रिच जाए। अगर आपके पास फोक नहीं है तो आप ये सारा काम नाइफ की हेल्प से भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से, इससे कि जब हम इसके अंदर मसाला डालेंगे वो इसके अंदर अच्छे से रिच जाएगा और अंडे और आलू दोनों जो है फीके नहीं लगेंगे, क्योंकि अंडे और आलू दोनों का नेचर होता है, ये दोनों अंदर से फीके होते हैं, इसीलिए हमने इसके अंदर छेद किए हैं। अब हम इसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच नमक, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। हमें इन सारे मसालों को अंडे और आलूओं के ऊपर अच्छे से कोट करना है। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है, अच्छे से कोट कर लिया अंडे और आलूओं को मसालों से। मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, इसके अंदर मैंने पाँच से छः चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। biryani में तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा। सबसे पहले हमें तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें डालना है वो ज़्यादा वाले प्याज, जो पाँच से प्याज प्याज हमने लंबाई में अलग से काट के रखे हुए थे वो वाले। हमें इसे थोड़ा हाई फ्लेम पर ही पकाना है। हमें प्याज को थोड़ा कुरकुरा करना है, थोड़े ज़्यादा सिके हुए होने चाहिए हमारे प्याज, और इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना है। लो फ्लेम पर ये सॉफ्ट होने लगेंगे और हमें प्याज को सॉफ्ट बिल्कुल नहीं करना है। इसे कंटिन्यू चलाते रहें हाई फ्लेम पर। ये देखिए हमारे प्याज अच्छे गोल्डन हो गए हैं, ये काफ़ी कुरकुरे लग रहे हैं और हमें ऐसे ही प्याज चाहिए। थोड़ी देर बाद देखेंगे कि ये पहले से भी और ज़्यादा लाल हो गए हैं। जैसे जैसे ये ठंडे होंगे हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने सारे प्याज को एक प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं ये कितने कुरकुरे हैं। अब हम इसी तेल के अंदर इन अंडों और आलूओं को डालेंगे। बहुत ही आहिस्ता से, बहुत ही ध्यान से हमें इन अंडों को और आलूओं को गरम तेल के अंदर डालना है, क्योंकि गरम तेल के अंदर आप जैसे ही अंडे और आलूओं को डालेंगे आपके ऊपर तेल के छींटे आने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। इसमें थोड़ी रिस्क रहती है, इसलिए आप बहुत ही सावधानी से सारे काम करें। ये देखिए मैंने अंडे और आलूओं को इस तरह से तेल के अंदर डाल दिया है और इसे भी हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर गोल्डन कलर की कोटिंग आने तक फ्राई करना है। जैसे इसके ऊपर गोल्डन कलर की आपको कोटिंग दिखाई देने लगे, ऐसी परत दिखाई देने लगे गोल्डन कलर की, आपको इन अंडों और आलू को निकाल लेना है। ये देखिए इसके ऊपर एक गोल्डन कलर की लेयर दिखाई देने लगी है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने इन सबको एक प्लेट में निकाल लिया है।
अब हम इसे साइड में रख देंगे और उसी कढ़ाई और उसी तेल के अंदर हम डालेंगे ये सारे खड़े मसाले। अगर आपको तेल की और ज़रूरत लग रही है तो आप इसी स्टेज पर तेल और डाल सकते हैं। जैसे हमारे खड़े मसाले चटकने लगते हैं, हम इसके अंदर डाल देंगे ये दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को एक मिनट तक पकाना है, उसके बाद हमें डाल देना है ये बारीक कटे हुए प्याज। आप चाहे तो प्याज को बारीक भी काट सकते हैं, मैंने यहाँ पर लंबाई में कट किया है। अब हमें इन प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना है। जैसे हमारे प्याज हल्के से सॉफ्ट होने लगते हैं, हमें इसके अंदर डाल देना है ये एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे भी लगभग एक मिनट तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटे हुए टमाटर। जैसे हम इसमें टमाटर डालेंगे, टमाटर के साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये एक चम्मच नमक। अब हम इन सबको बहुत अच्छे से हिलाएंगे, मिक्स करेंगे। अब हम कढ़ाई का लिड लगाकर टमाटर को अच्छा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, लगभग तीन से चार मिनट। ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे सूखे मसाले। मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप मसाले कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर, एक तिहाई चम्मच garam masala powder. अब हम इन मसालों को बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसका लिड लगाकर लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा ऑयल जो है मसालों से सेपरेट हो चुका है। इसका मतलब यह है कि हमारा मसाला बनकर बिल्कुल रेडी है। इसके साथ ही अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये फ्रेश दही। ये तीन से चार चम्मच है। दही या दूध ऐड करते हुए आप ध्यान रखें कि आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखना है। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी। अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे और कढ़ाई का लिड लगाकर वापस इसे चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। कि देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा ऑयल वापस मसालों से सेपरेट हो चुका है। इसका मतलब ये है कि ये अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच शाही biryani masala powder. मैंने यहाँ पर एवरेस्ट का शाही biryani मसाला पाउडर लिया है। आपकी जो इच्छा आप उस ब्रांड का biryani मसाला पाउडर यूज़ कर सकते हैं। उसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये बॉईल किए हुए राइस। हमें सारे राइस एक साथ नहीं डालने हैं, हमें सबसे पहले राइस की एक मोटी परत बिछानी है। मतलब सिक्सटी परसेंट तक राइस हमें फर्स्ट स्टेज में बिछाने हैं, बाकी फोर्टी परसेंट हम सेकेंड लेयर जब बनाएंगे तब यूज़ करेंगे।
ये देखिए, हमें इस तरह से चारों तरफ फैलाते हुए अच्छी मोटी लेयर बनानी है राइस की। उसके बाद हम इसके अंदर बिछा देंगे ये उबले हुए अंडे और आलू। इनको भी हमने मसालों में अच्छे से कोट करके रखा हुआ है। आप चाहे तो आलू स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर आलूओं का यूज़ किया है, ये आपकी चॉइस है। उसके बाद हम इसमें ये एक अंडा मैं बाद में डेकोरेशन के लिए रख रही हूँ। ये देखिए, मैंने अंडे और आलूओं को अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे ये फ्राई की हुई प्याज, ये कुरकुरी प्याज जो कि हमने एक अलग प्लेट में निकाल कर रखी हुई थी। हमें ये भी सारी नहीं डालना है, ये हमें आधी डालना है, आधी हम बाद में यूज़ करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। हमें सारी चीज़ों को आधा आधा बचा कर रखना है। ये एक लेयर कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर दूसरी लेयर बनाएंगे। बचे हुए सारे राइस हम सेकंड वाली लेयर में डाल देंगे। ये देखिए, सेकंड लेयर में भी हमें इस तरह से चारों तरफ फैलाते हुए राइस को डालना है। ये देखिए, मैंने अच्छे से सारे चावल को इसके अंदर बिछा लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये बचे हुए सारे प्याज और सारे धनिया को। ये देखिए, मैंने सारे प्याज और धनिया कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। अब सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे kesar वाला दूध। अगर आपके पास kesar अवेलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, kesar वाला दूध कंपलसरी नहीं है। बस लास्ट में थोड़ा सा kesar वाला दूध डालने से इसमें अच्छा मॉइस्चर रहता है, इसलिए हम इसे डालते हैं और उससे खुशबू भी अच्छी आती है। अब हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देंगे। आप चाहे तो गैस के ऊपर रोटी बनाने का तवा रख सकते हैं, उसके ऊपर आप कढ़ाई को रख सकते हैं, जिससे कि हमारे चावल एकाएक नीचे चिपकेंगे नहीं। वैसे भी मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक कढ़ाई ली है तो हमारे चावल नीचे नहीं चिपकेंगे। ये देखिए, 10 मिनट हो चुके हैं। वाओ, हमारी biryani बनकर बिल्कुल रेडी है। आप इसे गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कितनी शानदार बनी है, कितनी अच्छी लग रही है। देखकर इसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कितनी टेस्टी होगी। हमारे राइस कितने अच्छे बिखरे हुए हैं, कितनी खिली खिली biryani बनी है हमारी। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपको मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.